हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel Bloom Zone and मैं हूं महवीश। और कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। सो, आज के वीडियो में गाइस मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं Amazon beauty haul और स्पेशली मैं बोलूँगी कि ये वाला जो हॉल है ना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग साइड पे होने वाला है, because आज की वीडियो में मैं जो भी प्रोडक्ट्स आप लोगों के साथ शेयर करूंगी ना गाइस वो ना किसी भी हिडन जैम से कम नहीं है। प्राइस पॉइंट के हिसाब से अगर आप उनको जज करोगे ना तो वो आपको किसी हिडन जैम से कम नहीं लगेंगे, because उनकी क्वालिटी एंड क्वांटिटी आपको इतनी अमेजिंग मिल जाती है ना प्राइस के हिसाब से कि आप भी कहोगे वाह महविश क्या प्रोडक्ट्स ढूंढ कर लेकर आई हो हमारे लिए। तो वैसे भी गाइस मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि अच्छे से अच्छे प्रोडक्ट्स ही मैं आपको रिकमेंड करूँ और साथ ही साथ वो सस्ते भी हो। और दूसरी बात मैं आप सबको कहना चाहती हूँ कि thank you thank you so much guys मुझे इतना सपोर्ट करने के लिए, इतना सारा प्यार बरसाने के लिए मेरे वीडियोस पे ना इतना अच्छा रिस्पॉन्स देते हो ना आपकी, मेरा दिल ना इतना खुश हो जाता है। तो थैंक यू सो मच और थैंक यू सो मच मेरे 47 के सब्सक्राइबर्स भी करवाने के लिए। ऐसे ही प्यार अपना बरकरार रखना और मुझे कमेंट में बताते रहना कि आपको और क्या क्या देखना पसंद है मेरे चैनल पे। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बिना टाइम वेस्ट के। लेकिन वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो किस चीज का इंतजार कर रहे हो, सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज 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 लाइक करना नहीं भूलना। लाइक करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए और बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है ना जब आप लाइक they देते हो वीडियोस पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, let's get started. Okay guys, तो सबसे पहला प्रोडक्ट है आज मेरे पास ये लैक्मे का परफेक्टिंग लिक्विड फाउंडेशन। इसमें जो मेरा शेड है वो है नेचुरल मार्बल। ये मुझे मिला है वन थर्टी वन रुपीज़ में अमेज़न से और इसको मैंने रीपर्चेज किया है, मेरे पास ये पहले भी था। ये फाउंडेशन ना हमारा ऑयली स्किन वालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है और वैसे भी ये ना बहुत ज़्यादा लाइट वेट है। अगर आप इसको एवरी डे में भी लगाओगे ना, अगर आप कॉलेज जाते हो, ऑफिस जाते हो और एक मैट फाउंडेशन चाहते हो वो भी बहुत ही सस्ता, तो आप इसको ले सकते हो। शेड एकदम परफेक्ट है मेरी स्किन के लिए। हाथ पे आपको थोड़ा सा ये लाइट लग रहा होगा बट फेस पे लगाने के बाद ये बिल्कुल ठीक लगता है और साथ ही साथ बहुत ज्यादा लाइट वेट भी रहता है फेस पे, बिल्कुल भी हैवी फील नहीं होता इसको लगाने के बाद। एज यू कैन सी ये कितना ज्यादा मैट फिनिश यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है। कवरेज शीयर है बहुत ज़्यादा, लेकिन एवरीडे में लगाओगे तो शीयर कवरेज ही हमें चाहिए होती है, तो अच्छा लगता है लगाने में, इसलिए मैंने इसको रिपर्चेज किया था। उसके बाद है मेरे पास यहाँ पे ये इनसाइट का H D high definition concealer. ये मुझे मिला था वन एटी रुपीज़ में। इसकी जो पैकेजिंग है बिल्कुल एले गर्ल का जो हमारा कंसीलर आता है उसके जैसे मिल जाती है। अभी तक ना मैंने इसको ट्राई नहीं किया है बट इसका जो टेक्सचर है मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में, काफ़ी ज़्यादा क्रीमी है एंड या कवरेज भी इसकी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। ये ना एक आई थिंक येलो करेक्टर है बिकॉज इसका ना कहीं भी शेड नहीं लिखा है और मैं मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी जो भी इसका शेड होगा। फिनिश देख सकते हो यार कितनी ज़्यादा अच्छी आ रही है ना वन एटी रुपीज़ के हिसाब से तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। कवरेज भी आप देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी दे रहा है। सो आप लोगों के सामने ही मैंने इसको आपको मतलब लगा के दिखा दिया, मुझे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा।
आप भी खरीद सकते हो वन एटी रुपीज़ के हिसाब से, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। उसके बाद है मेरे पास यहाँ पे ये लोटस वाइट ग्लो का फ्लॉलेस कॉम्पैक्ट। ये कुछ ऐसी पैकेजिंग में आपको मिल जाता है, आउटर पैकेजिंग है, अंदर से आपको ये कुछ इस तरीके की वाइट क्लासी एकदम स्लीक पैकेजिंग में मिल जाता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ये मुझे मिला था टू ट्वेंटी रुपीज़ में। इसके साथ आपको इस तरीके से स्पॉन्ज मिल जाएगा, फुल साइज का मिरर मिल जाता है। यह है हमारा शेड, शेड इसका एकदम परफेक्ट है मेरी स्किन के लिए ना, येलो अंडरटोन है इसके अंदर, काफ़ी अच्छी टेक्सचर, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, बिल्कुल भी पाउडरी नहीं लग रहा है। या मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये कॉम्पैक्ट भी। जब मैंने इसको फर्स्ट टाइम देखा था ना, मुझे तो ये तभी बहुत ज़्यादा पसंद आ गया था। फ्रेग्रेंस और भी ज़्यादा अच्छी है। मैं आपको हाईली रिकमेंड कर देती हूँ ये वाला कॉम्पैक्ट ही आपको कवरेज भी देगा, साथ ही साथ फ्लॉलेस फिनिश भी ये आपको प्रोवाइड करेगा। यार गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही है ना, देख सकते हो आप पसीने मेरे फेस पे। ओके गाइस, सो अब जो मैं आपको दिखाने वाली हूँ ना प्रोडक्ट, वो बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाला है और वो है ये Eyetex Dazzler का कॉम्पैक्ट कम कॉन्टोर पाउडर। ये ना कुछ ऐसे पैकेजिंग में मुझे रिसीव हुआ था, let me just show you. तो ये आपको कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में रिसीव होता है और ये है इसकी इनर पैकेजिंग, काफ़ी ज़्यादा ठीक है, मतलब ओके ओके है, उतनी ज़्यादा बुरी भी नहीं है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है मिरर और ये है हमारा कॉम्पैक्ट कम कॉन्टोर पाउडर। यहाँ से ओपन करोगे तो नीचे आपको यहाँ पे आपका स्पॉन्ज मिल जाएगा जो कि किसी भी काम का नहीं है, but overall packaging is nice. यह है हमारा शेड। इसमें मैं आपको बता दूं गाइज, मेरा जो शेड है वो है कॉन्टोर, यहाँ पे लिखा हुआ है कॉन्टोर शेड है। ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल कॉन्टोर शेड है जो कि हमारी हर एक स्किन पे ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से जाने वाला है। टेक्सचर बिल्कुल भी पाउडरी नहीं है, बहुत ही ज़्यादा क्रीमी एंड पिगमेंटेड है जो कि आप देख भी सकते हो। ये हमारी हर एक स्किन पे बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। अगर आप फेयर स्किन के हो तो बहुत कम इसको लगा सकते हो, हल्का हल्का सा ब्रॉन्जिंग कर सकते हो। देन मेरी स्किन के हो तो परफेक्ट है, डार्क हो तो भी परफेक्ट है ये आपके लिए, कम ज़्यादा करके आप इसको लगा सकते हो। टेक्सचर इतना ज़्यादा क्रीमी बटरी है ना इसका, बिल्कुल भी पाउडरी नहीं है, कहीं से कहीं तक भी कोई भी फॉल आउट देखने को नहीं मिलेगा। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल शेड्स इसके अंदर ना वार्म एंड कूल दोनों टोन्स हैं जो कि हमारी हर एक स्किन टोन पे एकदम परफेक्टली जाने वाला है। ये मुझे मिला था ओनली टू हंड्रेड रुपीज़ में। यस गाइज, मतलब जो हमारे कॉन्टोर पैलेट्स या कॉन्टोर पाउडर्स आते हैं ना, वो काफ़ी ज़्यादा महंगे आते हैं। वेट एंड वाइल्ड का ले लो या फिर शुगर का ले लो, काफ़ी ज़्यादा महंगे होते हैं। लेकिन आप ये वाला Eyetex Dazzler का ले सकते हो, ये सिर्फ आपको टू हंड्रेड रुपीज़ में मिल रहा है और पैन भी इतना ज़्यादा बड़ा है, ये आपके बहुत लंबे टाइम तक चल जाएगा। ये ना मैं आपको हाईली नहीं बल्कि हाईली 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 रिकमेंड करूंगी। और इसका ना एक छोटा वाला भी आता है जो कि एटी रुपीज़ का आता है, आप वो भी ट्राई कर सकते हो। बट उसका जो शेड है ना इससे थोड़ा सा लाइट है जो कि हमारी डस्की स्किन पे वो नहीं जाएगा, लेकिन ये हमारा सभी स्किन पे चला जाएगा। टू हंड्रेड रुपीज़ के हिसाब से वर्थ से भी वर्थ बाइंग है, हाईली रिकमेंड कर रही हूँ। दोबारा से अभी जाके ले लेना, वरना ना बाद में पछताना पड़ सकता है। लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, सारे ही प्रोडक्ट्स के। उसके बाद जो है मेरे पास ये भी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग प्रोडक्ट है गाइस, वो है ये SFR का ब्लश। इसकी पैकेजिंग देखोगे तो इतनी ज़्यादा प्यारी है ना, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको हार्ट शेप में ब्लश मिल जाता है जिस पे लिखा है यू हार्ट मी। यस, देख सकते हो कितना सुंदर शेड है। शेड है इसका शेड नंबर ज़ीरो थ्री। ये ना बहुत सुंदर रस्टी पिंकी पीची कोरली सा शेड है जो कि हमारी फेयर टू मीडियम स्किन पे और थोड़ी सी डीपर साइड पे भी हो ना तो भी बहुत ज़्यादा अच्छे से चला जाएगा। इसको ना मेरा बिल्कुल भी टच करने का मन नहीं है क्योंकि इसका जो ये पैटर्न है ना ये ख़राब हो जाएगा, लेकिन फिर भी कर देती हूँ। इतना ज़्यादा स्मूथ है ना इसका टेक्सचर, वाओ। शेड देख सकते हो कितना ज़्यादा सुंदर है, टेक्सचर बहुत ज़्यादा अच्छा है, बिल्कुल भी पाउडरी नहीं है। ये मुझे मिला था वन एटी फाइव रुपीज़ में। यस, वन एटी फाइव रुपीज़ के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। Packaging is very nice, quality and quantity is very nice. तो ये जो दो प्रोडक्ट है ना किसी भी हिडन जैम से कम नहीं है, इनको तो आपको डेफिनेटली डेफिनेटली ट्राई करना ही चाहिए। सो, उसके बाद है मेरे पास यहाँ पे ये मार्स की मेस्मराइज आई शेडो पैलेट। इसमें जो मेरा शेड है वो है ज़ीरो थ्री। ये मुझे मिली थी टू हंड्रेड टेन रुपीज में। ऐसी पैकेजिंग में आपको मिल जाती है जो कि हमारी हिलैरी रोडा की आई शेडो पैलेट्स आती है वो भी इसी तरह की पैकेजिंग में आती है। इसमें ना काफी डिफरेंट डिफरेंट शेड्स थे बट मुझे ये वाला काफी ज्यादा अच्छा लग रहा था। इसमें ना आपको टोटल सिक्सटीन आई शेडोज मिल जाते हैं जिसमें मैट है, शिमर्स है और यहाँ पे ना आपको एक प्रेस ग्लिटर भी मिल जाता है। पिगमेंटेशन की अगर मैं बात करूँ तो पिगमेंटेशन आपको इतनी ज्यादा अच्छी देखने को मिल जाती है ना, ये देख सकते हो आप, इतनी ज्यादा ज्यादा हाईली पिगमेंटेड आई शेडोज है ना ये। और ब्लेंड करोगे ना इस पे तो इतने इजीली ये ब्लेंड हो जाते हैं। मैंने ये वाला जो शेड है ना पिंक वाला बहुत ही हल्का हल्का सा अपनी आईलिड पे लगाया हुआ है, वो भी फिंगर की हेल्प से, और ये इतने अच्छे से ब्लेंड हो गया था ना, बहुत ही लाइट मैंने लगाया और देख सकते हो आप कितना नेचुरल कलर दे रहा है यहाँ पे। इसके जो ये शिमर शेड्स है ना ये भी इतने ज्यादा माइंड ब्लोइंग है ना, आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रीन है, लाइलैक कलर है, ब्लू है और पिगमेंटेशन आप लोगों के सामने है बिल्कुल वाओ। देख सकते हो इतना ज्यादा क्रीमी इनका टेक्सचर है। और सबसे जो प्यारा लग रहा है मुझे वो है इनका ये प्रेस ग्लिटर। इतना सुंदर लाइलैक पर्पलिश सा कलर है ना ये, इसमें और भी अगर प्रेस ग्लिटर होते ना तो मजा आ जाता, जस्ट वाओ। आप देख सकते हो कितनी अच्छी पिगमेंटेशन है इनकी और आईज पे तो ये और भी अच्छे से अप्लाई हो जाएंगे। कलर्स की बात करूँ तो बहुत अच्छे हैं, ब्राइट कलर्स हैं, डार्क भी है, डार्क ग्रीन भी है, पर्पल भी है, ब्लू भी है, येलो भी है। तो इसके साथ आप काफ़ी सारे different different eye looks create कर सकते हो। तो according to the price two hundred ten rupees के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इसमें और भी अच्छे अच्छे शेड्स आते हैं, नेचुरल टोन के भी आते हैं, आप वो भी चेकआउट कर सकते हो।
उसके बाद है मेरे पास यहाँ पे ये मार्स की न्यूली लॉन्च आईब्रो पेंसिल। ये है इनकी माइक्रो प्रिशियन आईब्रो पेंसिल। इसमें जो मेरा शेड है वो है ब्राउन। अभी तक ना मैंने इसको यूज़ किया नहीं है, मैं आप लोगों के सामने ही इसको दिखाती हूँ। तो इसमें ना आपको कुछ एक साइड में मिल जाता है यहाँ पे आपका आईब्रो प्रोडक्ट और दूसरी साइड आपको मिल जाती है spoolie, which is very very great ना। और ये जो शेड है मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा सा लग रहा है, ब्राउन डार्क ब्राउन सा शेड है जो कि बहुत ही ज़्यादा नेचुरल लगेगा हमारी आईब्रोज में। अगर आपकी डार्क ब्राउन आईब्रोज है तो बहुत अच्छा लगेगा। एवरी डे में भी अगर आप इससे फिल इन करोगे ना तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। और सबसे अच्छी बात ना कि ये बहुत ज़्यादा क्रीमी नहीं है। जो बहुत ज़्यादा क्रीमी साइड पे आईब्रो पेंसिल्स होती है ना, वो जो मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आती। मुझे इस टाइप का जो टेक्सचर होता है ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और जब मैं इसको यूज़ करूँगी ना अपनी ट्राई ऑन वीडियो में तो फिर मैं आपको और अच्छे से बताऊंगी। ये मुझे मिली थी आई थिंक 180 या फिर 160 रुपीज़ में, तो या सो नेक्स्ट है मेरे पास यहाँ पे ये स्विस ब्यूटी का ब्लशर हाईलाइटर। इसमें जो मेरा शेड है वो है जीरो नाइन एंड इसकी जो पैकेजिंग है आपको कुछ इस तरीके की मिल जाती है। ये ना एक बेक्ड हाइलाइटर मुझे लग रहा है और इसको यूज़ करने के बाद ना मेरा दिल एकदम गार्डन गार्डन हो गया था। मुझे ये इतना ज़्यादा पसंद आया था। अगेन इसका जो पैटर्न टेक्सचर है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा स्मूथ है और बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है। ये ना एक पार्टी वाला हाइलाइटर है, मतलब पार्टी काइंड ऑफ हाइलाइटर है जो कि हमारे एकदम बैम बैम हाइलाइटर्स होते हैं ना। यू कैन गाइस सी इसकी पिगमेंटेशन कितनी ज़्यादा अच्छी है, टेक्सचर इतना स्मूथ है ना कि बटर की तरह ग्लाइड हो जाता है। यू कैन सी, आप लोगों के सामने ही मैं दिखा रही हूँ। इसके अंदर ना बहुत ही हल्के हल्के से शिमर पार्टिकल्स हैं, बहुत ही हल्के से शिमर पार्टिकल्स हैं जो कि दिखाई भी नहीं देते, बट हाँ चंकी बड़े बड़े पार्टिकल्स नहीं है, शिमर फाइन पार्टिकल्स है इसके अंदर। मैं ये कहना चाहती हूँ आपको, ये शिमरी शिमरी सा हाइलाइटर है जो कि हमारी पार्टी एंड ऑल में बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसका जो ये शेड है ना, ये एक पेल गोल्ड शेड है, सिल्वरिश पेल गोल्ड शेड, जो कि हमारी ब्राइडल एंड ऑल पे भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और आप देख सकते हो कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। मतलब आज के जितने भी प्रोडक्ट्स मैंने परचेज किए हैं ना अमेज़न से, मैं इतनी ज़्यादा इम्प्रेस हो गई ना इनके साथ में। ये मुझे मिला था ये वाला हाईलाइटर वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। उसके बाद है मेरे पास अगेन मार्स का newly launch forget falsies mascara. ये मुझे काफ़ी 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 नहीं बल्कि बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। इसकी पैकेजिंग आपको बहुत ही ज़्यादा हाई एंड जैसे मिल जाती है। आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा शाइनी है। Outer packaging and inner packaging इतनी ज़्यादा मस्त मार्स की बनाते हैं ना यार कि मतलब दिल खुश हो जाता है। इसका जो वॉन्ट है इतना ज़्यादा इम्प्रेसिव है ना, एक तो इतना ज़्यादा पतला है, आप देख सकते हो। मेरे पास ना ऐसा अभी तक कोई भी वॉन्ट नहीं है और अभी तक का मुझे बेस्ट बेस्ट वॉन्ट लगा इसका। इसको जब आप अपने लैशेस पे अप्लाई करोगे ना तो इतने अच्छे से आपके लैशेस को ये सेपरेट कर देता है ना अलग अलग, तो मज़ा ही आ जाता है। वॉल्यूम भी बहुत अच्छा देता है, प्लस लेंथनिंग भी बहुत अच्छी देता है। और अगर आप इससे अपनी लोअर लैश लाइन पे भी लगाते हो ना तो इतने प्रिसाइजली लग जाता है ना। इसका वॉन्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, जिसकी वजह से ना लैशेस बहुत ही अच्छे से कोट हो जाती है लोअर एंड अपर दोनों ही।
और वॉल्यूमनाइजिंग है, लेंथनिंग भी बहुत अच्छी देता है, बिल्कुल भी टेकी नहीं लगता, बिल्कुल भी हैवी फील नहीं होता लैशेस पे। मुझे बहुत रेयर मस्काराज ही पसंद आते हैं, मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। तो ये मुझे पसंद आया तो कुछ तो इसके अंदर बात होगी ही होगी। ये मुझे मिला था वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, according to the price worth buying है ये भी, आप इसको भी ट्राई कर सकते हो। उसके बाद ही गाइज मेरे पास यहाँ पे लिपस्टिक। सो फर्स्ट है मेरे पास है एन वाई बे की बुलेट लिपस्टिक। इसमें जो मेरा शेड है वो है ट्वेंटी थ्री हॉट हेजल। ये मेरे पास पहले भी था, वो मेरी कज़न सिस्टर ले गई थी, उनको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आया था, तो मैंने इसको अगेन परचेज़ किया है और ये इस टाइम पे मैंने मेरे लिप्स पे लगाया भी हुआ है। ये ना एक क्रीमी मैट लिपस्टिक्स है, पिगमेंटेशन वगैरह बहुत ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, बहुत ही पहले से ये आ रही हैं, तो उस हिसाब से आप सोच सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। क्रीमी मैट लगती है लिप्स पे लगाने के बाद, कंफर्टेबल रहती है और ओवरली क्रीमी भी नहीं है, इसलिए मुझे अच्छी लगती है। मॉवी पिंक की शेड है एंड आई थिंक ये बहुत सारी स्किन पे बहुत ज़्यादा अच्छा भी लगेगा। उसके बाद है गाइज मेरे पास यहाँ पे इनसाइट की नॉन ट्रांसफर लिक्विड लिपस्टिक। इसमें जो मेरा शेड है वो है ट्वेंटी सेवन टॉप नॉच। ये ना इतना ज़्यादा सुंदर सुंदर शेड है ना, ये एक ब्राउनी पीची न्यूड शेड है और बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है ये हमारी fair to medium skin tone पे। This is how it looks, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और इस टाइम ना इनसाइट ने जो अपना वॉन्ट है ना वो भी चेंज कर दिया है। पहले ऐसा वॉन्ट नहीं आता था टीयर ड्रॉप वाला, पहले अलग नॉर्मल वाला वॉन्ट आता था इसके साथ में। और मुझे इसका थोड़ा फॉर्मूला भी चेंज लग रहा है, I don't know वो शेड की वजह से लग रहा है या फिर इसका फॉर्मूला चेंज ही हो गया है, क्योंकि बिकॉज मेरे पास जो पहले लिपस्टिक है ना ऐसी वाली बहुत सारी है, तो वो ना काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल लगती है लिप्स पे। और इसको जब मैंने लगाया ना तो ये थोड़ी सी मुझे टेकी टेकी सी लग रही थी लिप्स पे लगाने के बाद, और पिगमेंटेशन भी कुछ उतनी ज़्यादा खास देखने को नहीं मिल रही है। आई थिंक ये शेड की वजह से हो सकता है, बट शेड बहुत ज़्यादा सुंदर है। थोड़ी देर इसको आप रहने दोगे लिप्स पे तो ये कम्प्लीटली सेट हो जाती है, मतलब ट्रांसफर प्रूफ तो ये ऑलरेडी है ही, बट हल्की सी लिटिल बिट स्टिकी लगती है। और शेड ऐसा है, आप इसको ब्राउन लिप लाइनर के साथ लगाओगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। उसके बाद है गाइज मेरे पास यहाँ पर ये कैलालिस की three D faux mink eyelashes, ये मैंने रीपर्चेज की है, पहले मेरे पास थी, पहले हॉल वीडियोस में आपने इसको देखा होगा मेरे पास। इसमें जो मेरा वेरिएंट है वो है सी एच ज़ीरो टू। इसके साथ आपको ये कैलालिस का ग्लू भी मिल जाता है जो कि बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। मैंने इनको दोबारा इसीलिए ही खरीदा है बिकॉज ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी। और इसमें ना आपको हैवी, मीडियम और बहुत ज़्यादा लाइट भी मिल जाती है अगर आप इसको नेचुरल वे में लगाना चाहते हो, जैसे ये वाली मिल जाती है, ये हैवी हो गई थोड़ा ब्राइडल्स के लिए, ये नॉर्मल हो गई। मुझे ये लैशेज बहुत पसंद है, इनके बैंड बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, हेयर इतने ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, बहुत नेचुरल लगती है ना आइस पे लगाने के बाद। आईलैश ग्लू इतना अच्छा है कि एक बार लगाओगे ना, ड्राई भी मत होने दो, ऐसे स्टिक कर लो तो झट से स्टिक हो जाता है और बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्ट करता है। मुझे ये आईलैश ग्लू बहुत ज़्यादा पसंद है एंड ये लैशेज भी मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है यार।
हाईली रिकमेंड करती हूँ। ये मुझे मिली थी टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ में। इस टाइम बहुत अच्छा डिस्काउंट मिल गया मुझे, वरना तो ये फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के भी मिलते हैं ये टेन पेयर, लेकिन इस टाइम पे टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ में मुझे मिल गया था। तो मैंने कहा नहीं, इसको छोड़ना नहीं है, ख़रीदना ही ख़रीदना है। सो या गाइज, ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप ये आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो कमेंट करके ज़रूर बताना, और कौन सा प्रोडक्ट आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और यहाँ पे जैसे कि गाइज कुछ प्रोडक्ट है ना जो कि मुझे हद से ज़्यादा जैसे दिल में बस जाते हैं ना, वो है ये। इन दोनों को तो मैं आपको अभी हाईली रिकमेंड करती हूँ कि इसको तो कभी भी मिस मत करना, क्योंकि बहुत ही अच्छे आपको प्रोडक्ट यहाँ पे कॉन्टोर एंड ब्लश मिल रहा है। एंड सेकेंड थिंग गाइज, आप नेक्स्ट वीडियो क्या देखना चाहते हो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और thank you so much again इतना सारा प्यार देने के लिए, सपोर्ट करने के लिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में याद रखना। एंड लव you guys, इन्ना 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 सारा। अल्लाह हाफिज़।